Hello and welcome to your channel AsTheyLikeIt. Indian history की सीरीज़ में आज हम देखेंगे क्या थी खलजी डायनेस्टी। दिल्ली सल्तनत की सीरीज़ में इससे पहले लेक्चर्स में हमने देखा क्या थी मामलुक और स्लेव डायनेस्टी। इन लेक्चर्स में हमने जाने थे important rulers of the slave dynasty. अगर वो लेक्चर्स आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो इट इज़ रिक्वेस्टेड कि आप उसको एक बार देख लें ताकि कंटिन्यूटी में ये टॉपिक आपको समझ में आ पाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं खिलजी डायनेस्टी। यहाँ पे एक फैक्ट जान लें कि मामलुक या slave dynasty basically Turkish origin की डायनेस्टी थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि इस डायनेस्टी के सभी रूलर्स टर्किश ओरिजिन के थे। वहीं खिलजी डायनेस्टी भी टर्किश ओरिजिन की तो थी, लेकिन खिलजी ट्राइब बहुत समय से अफगानिस्तान में सेटल हुई थी और इसी कारण से अब इनको टर्किश नहीं माना जाता था। इसीलिए खिलजी डायनेस्टी को टर्किक अफगान डायनेस्टी भी कहते हैं। खिलजी डायनेस्टी ने दिल्ली सल्तनत में 1290 से लेकर 1320 तक रूल किया। खिलजी डायनेस्टी के फाउंडर थे Jalaluddin Firoz Khilji और इस डायनेस्टी के सबसे इम्पोर्टेंट रूलर रहे Allaudin Khilji. आइए पहले हम जानते हैं Jalaluddin Firoz Khilji के बारे में। Jalaluddin Khilji खिलजी डायनेस्टी के फाउंडर रहे और इन्होंने रूल किया 1290 से लेके 1296 तक। जलालुद्दीन खिलजी ने स्लेव डायनेस्टी के लास्ट रूलर को असैसिनेट करके दिल्ली सल्तनत पर खिलजी डायनेस्टी को स्टैब्लिश किया था। इनको खिलजी डायनेस्टी इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये सारे रूलर्स अफगानिस्तान के प्लेस खिलजी को बिलोंग करते थे। Jalaluddin Khilji को मलिक फिरोज़ के नाम से भी जाना जाता है और ये दिल्ली सल्तनत के पहले ऐसे सुल्तान थे जिनका हिंदूज की तरफ भी सिंपैथेटिक व्यू था। इनफैक्ट Jalaluddin Khilji का कहना था कि एक राजा अच्छी तरह से तभी राज कर सकता है जबकि उसकी जनता उसको सपोर्ट करती हो, और जब उनकी जनता में ज़्यादातर हिंदू हैं तो स्टेट ट्रूली इस्लामिक नहीं हो सकता है। और इसी कारण से Jalaluddin Khilji ने पॉलिसी ऑफ टॉलरेंस अपनाई थी। Jalaluddin Khilji के कार्यकाल में मंगोल्स ने भी अटैक किया था और इस मंगोल इन्वेजन के दो अकाउंट्स हैं। पहला अकाउंट ये कहता है कि जलालुद्दीन ने मंगोल्स को डिफीट कर दिया था और डिफीट के बाद मंगोल्स को फॉरगिव करते हुए उन्होंने दिल्ली के आसपास के एरिया में रहने की परमिशन भी दे दी थी। ये मंगोल्स इस्लाम में कन्वर्ट कर गए थे और इनको नियो मुस्लिम्स के नाम से भी जाना जाता है। दूसरे अकाउंट के हिसाब से सुल्तान ने मंगोल के एडवांस गार्ड को ही हराया था और इसके बाद मंगोल से हारने के डर से उन्होंने मंगोल्स के साथ एक पीस संधि कर ली थी। इस संधि के हिसाब से मंगोल्स दिल्ली के आउटस्कर्ट्स में सेटल हो सकते थे। Jalaluddin Khilji को Allaudin Khilji ने मार दिया था। Allaudin Khilji उनके सन इन लॉ थे और इस तरीके से दिल्ली सल्तनत की पावर अब चली गई थी Allaudin Khilji के पास।
आइए अब जानते हैं Allaudin Khilji के बारे में। Allaudin Khilji को मिडिवल ईरा का one of the greatest ruler माना जाता है, इसलिए इनको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना जरूरी हो जाता है। Allaudin Khilji ने दिल्ली सल्तनत पर बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक राज किया। Allaudin Khilji को अली गुरशस्प के नाम से भी जाना जाता है। अलाउद्दीन ने कई सारे एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स किए थे in the areas of revenue, price controls and society. Alauddin Khilji Jalaluddin Khilji की फौज में मिनिस्टर ऑफ लॉ थे और Allaudin Khilji ने Jalaluddin Khilji की policy of tolerance for Hindus को रिवर्स कर दिया था। अपने नोबल्स और चीफ्स को कंट्रोल करने के लिए अलाउद्दीन ने प्रोहिबिट कर दिया था कोई भी फेस्टिवल या मैरिज ऑर्गेनाइज करना विदाउट his permission. साथ ही बैन कर दी गई थी वाइन्स एंड इंटॉक्सिकेंट्स और रीऑर्गेनाइज किया गया था स्पाई सर्विसेज को। Allaudin Khilji पहले सुल्तान थे जिन्होंने पॉलिटिक्स और रिलीजन को सेपरेट किया था और उनका कहना था किंगशिप नोज नो किनशिप। कहने का मतलब ये है कि Allaudin Khilji का कहना था कि किंग की कोई फैमिली नहीं होती है और राज्य के सभी लोग राजा के सब्जेक्ट्स होते हैं और इसी कारण से राज्य के सभी लोगों को सुल्तान के ऑर्डर्स को विदाउट क्वेश्चन फॉलो करना चाहिए। सुल्तान बनने से पहले Allaudin Khilji ने खलीफा की भी कंसेंट नहीं ली थी। Allaudin Khilji का कहना था कि उसके द्वारा दिए गए डायरेक्टिव्स उसकी प्रजा के बेस्ट इंटरेस्ट के लिए हैं और इसी वजह से वो अपने डायरेक्टिव्स को शरीयत नॉर्म से भी बियॉन्ड समझता था। आइए Allaudin Khilji के कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स के बारे में जान लेते हैं। बरूनी ने एक बुक लिखी थी Tarikh Firoz Shahi in honour of Alauddin Khilji. Alauddin Khilji ने पैट्रोनाइज किया था poets like Amir Khusro and Mir Hasan Dehlvi. Alauddin Khilji ने एज्यूम किया था टाइटल ऑफ सिकंदर आजम और अलाउद्दीन ने ही अमीर खुसरो को तूती ए हिंद का टाइटल भी दिया था, जिसका मतलब होता है पैरट ऑफ india. Alauddin को इसलिए भी जाना जाता है क्योंकि उसने मंगोल्स को डिफीट किया था in the battles of Jalandhar, Kili, Amroha and Ravi. Alauddin Khilji का सबसे फेवरेट स्लेव जनरल था मलिक काफूर। मलिक काफूर एक ट्रांसजेंडर था। तो दोस्तों यहाँ पे फिनिश होता है first part of Khilji dynasty. Next lecture में हम Allaudin Khilji के रूल के बारे में थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे, जिसमें हम जानेंगे क्या एक्सपीडिशंस की थी Allaudin Khilji ने, क्या थे उसके एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स और क्यों Allaudin Khilji को जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.